हैं इस प्रोग्राम में। करते हैं ढेरों सारी बात रिगार्डिंग प्रोडक्ट्स का, marketing plan, motivation, network marketing, direct selling and all. और ये सारी जो चीजें होती है यही एक मजबूत नेटवर्कर बनाती है कि विदाउट नॉलेज आप इस इंडस्ट्री में सफल नहीं हो सकते। तो ये जो एपिसोड है या जो ये प्रोग्राम है, इसका माध्यम ही, इसका जो मेन हमारा जो मकसद है वो है आप लोगों को ज्यादा से ज्यादा इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करवाना, ज्यादा से ज्यादा नॉलेज देना about the product, about the marketing plan, about the direct selling. So आज के इस प्रोग्राम को शुरू करने से पहले मैं, जैसा कि मैं आपको प्रतिदिन कुछ अपडेट्स देता हूँ, आज फिर एक अपडेट आपके साथ मैं मैं शेयर करने वाला हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करेंगे थाईलैंड प्रोमो का। जैसा कि आपको पता है कि अभी चल रहा है थाईलैंड प्रोमो का आखिरी महीना, यानी ये है जून मंथ और ये है आखिरी महीना। तो जो लोग ऑलरेडी थाईलैंड प्रोमो में बने हुए हैं उनके लिए अग्रिम बधाइयाँ। और उनसे मेरा एक ही गुजारिश है कि आप अपना पीवी रिपोर्ट को चेक करते रहें, अपनी क्वालिफिकेशन चेक करें, अपनी टीम में क्वालिफिकेशन चेक करें, और तो जो एक जो मेन है आपको जो सिक्स लेग आपको जो मेंटेन करना है पांच हजार पीपीवी, और जो सिक्स लेग है उसको आप मेंटेन करें, वो एक, एक मील का पत्थर साबित होगी आपको इस बिजनेस के लिए। तो इस चीज का आप ध्यान रखें कि आपको ये क्वालिफिकेशन है इसको मेंटेन करना है। और साथ में जो आपके एक सौ आठ लोग जो आपको न्यू ज्वाइनिंग्स जो करना था उसको क्रॉस चेक करते रहे कि जो नई ज्वाइनिंग है, जो एक्सपायर्ड मेंबर को जो एक्टिवेट किया वो हुए या नहीं, तो उसको एक गहनता से चेक कर ले, क्योंकि वो एक आपको फैक्टर हो जाएगा, बाद में फिर प्रॉब्लम आएगा। और सबसे बड़ी बात, बिल्कुल अंत तक ना जाए। हम कुछ महीनों से देख रहे हैं लोग इकतीस तारीख तीस तारीख तक जा रहे हैं, फिर वहां पर पीवीज कर रहे हैं रात को बारह बारह बजे तक, फिर सर्वर हैंग हो रहा है और सर्वर पर लोड पड़ रहा है। तो इन सारी चीजों से बचे। एक स्मूथली अगर आपको क्लोजिंग करना है, स्मूथली अगर आपको बिजनेस करना है, तो आपको लास्ट तक नहीं जाना और आपको इसको पहले ही एक या दो दिन पहले ही आप अपना पूरा स्टेटस एंड क्वालिफिकेशंस वगैरह कंप्लीट कर लें, जिससे कि आपको ज्यादा दिक्कत ना हो, क्योंकि लास्ट के दिन सर्वर पर लोड हो जाता है। और देखो अभी मौसम भी कुछ गर्मी कुछ बरसात, कई जगह बारिश भी है, तो मौसम भी कई बार फैक्टर हो जाता है कि कहीं इंटरनेट नहीं आ रहा, कहीं इलेक्ट्रिसिटी आपको नहीं मिल पा रहा है, तो वो सारी दिक्कत भी हो जाती है, तो हम क्वालिफिकेशन मिस कर जाते हैं। ऐसे काफी सारे केसेस हमारे सामने आते हैं, तो इन सारी चीजों से बचें। इसलिए एक या दो दिन पहले ही आप अपना क्वालिफिकेशन क्लियर कर लें, आपके जो एक सौ आठ लोग हैं उनको कर लें। देन आपका जो पांच हजार पीपीवी वाले जो सिक्स लाख आपको मेंटेन करना है, इसका भी थोड़ा सा ध्यान रखें। तो ये सारी चीजें हैं जिनको आपको ध्यान रखना है। थाईलैंड प्रॉब्लम में ऑलरेडी जो क्वालिफाई कर रहे हैं वो थाईलैंड जाएंगे, और जो क्वालिफाई नहीं कर रहे हैं, एक सौ आठ लोग नहीं कर पा रहे, जो सिर्फ छह लाख मेंटेन कर पा रहे हैं, उनको एक इवेंट वाउचर भी मिलने वाला है, तो निराश ना हो। और इसके अलावा जितनी भी हमारे डिस्ट्रीब्यूटर्स है सारे लेवल्स के लिए कंपनी ने बेहतरीन ऑफर चला रखे हैं, जैसे कि नई ज्वाइनिंग और एक्सपायर्ड मेंबर अगर 1500 पीवी करता है तो उसको मिलता है बेहतरीन एक कंबूचा और एक मसाला टी। और अगर कोई जो बिलो स्टार एजेंट्स है जिनका इकतीस दिसंबर तक स्टार एजेंट क्वालिफाई नहीं हुआ है, वो लोग अगर 3000 पीवी करते हैं तो उनको मिलता है एक बेहतरीन, दो बेहतरीन कंबूचा और एक मसाला टी। और अगर कोई भी किसी भी लेवल का वो चाहे स्टार एजेंट हो, स्टार डायमंड हो एंड नई ज्वाइनिंग हो, क्राउन एम्बेसडर हो, क्राउन डायमंड हो, वो कोई भी लेवल है, अगर वो 5000 पर्सनल पीवी करता है तो उसको मिलते हैं चार कंबूचा और एक स्पाइरुलिना वन ट्वेंटी। ये एक बेहतरीन ऑफर भी आपको चल रहा है, तो इन ऑफरों का ज्यादा से ज्यादा फायदा उठाए, टीम में ज्यादा से ज्यादा लोगों को इनको क्वालिफाई कराए, जिससे कि वो इन प्रोडक्ट्स का, इन ऑफर्स का फायदा ले सके और आपका क्वालिफिकेशन भी पूरा हो सके। इसके अलावा एक कंबूचा पर ऑफर चल रहा है, एक बेहतरीन ड्रिंक। ये जो मौसम है, जैसे मैंने बताया, गर्मी जा रहा है, बारिश आ रहा है, ये दोनों एक मिक्सअप टाइम चल रहा है। इस टाइम बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स होता है स्टमक को लेकर, डाइजेशन को लेकर। आपने हैजा के और इस तरह के केसेस बहुत ज्यादा आते हैं, तो क्योंकि बैक्टीरिया वगैरह बहुत ज्यादा हो जाते हैं, तो इस वजह से इस सब के लिए एक बेहतरीन ड्रिंक हमारे पास है और वो है कंबूचा। तो आप ज्यादा से ज्यादा कंबूचा का सेवन करें, आप खुद करें, अपनी टीम में कराएं, अपनी फैमिलीज में कराएं, जिससे कि इन चीजों से बच सके। वैसे भी हम गर्मी के मौसम में काफी सारी ड्रिंक्स वगैरह लेते हैं तो काफी पॉइजनस होती है, काफी हार्मफुल होते हैं हमारी बॉडी के लिए, तो उनसे बचे पर एक बेहतरीन कंबूचा ड्रिंक को आप एंजॉय करें। अभी बेहतरीन ऑफर चल रहा है, ये आखिरी महीना है, चौदह कंबूचा के संग दो कंबूचा आपको फ्री मिल रहा है, तो इस ऑफर का भी ज्यादा से ज्यादा फायदा उठाओ। पैकेट में कंबूचा परचेज करें, यानी कि जिसका पैक है उसको पैक को ही ले सेल होगा तो आपको बेनिफिट भी होगा और आप उसको अच्छे से रिटेल कर पाएंगे। ये कुछ अपडेट्स थे ऑफर से रिलेटेड, प्रोमो से रिलेटेड। अब हम बात करेंगे आपको एक जो नया चीज होने वाला है एक अगस्त से, वो है थ्री थाउजेंड पीपीबी क्वालिफिकेशन। यानी कि आपको जैसे मैं बता दूं कि एक अगस्त से हम क्वालिफाई जो स्टार एजेंट एंड एबव है उनकी अगर क्वालिफाई करना है उनको अपना स्टेटस, तो उनको तीन हजार पर्सनल पीवी करना मैंडेटरी होगा। तीन हजार पर्सनल पीवी अगर जो स्टार एजेंट करेगा वो क्वालिफाई करेगा अपना स्टेटस को। जैसे कि पहले एक था कि आप एक हजार पर्सनल पीवी करते थे, दो हजार पीपी आप अपने जो डाउनलाइन है, जो नॉन एसए लेग है वहां से निकालते थे, तो टोटल आपका जो पीजी पीवी तीन हजार हो जाता था और आप स्टार एजेंट क्वालिफाई हो जाते थे, या जो भी आपका लेवल है उसके ऊपर का वो क्वालिफाई हो जाते थे। लेकिन कंपनी ने अब इसको एक अगस्त से कर दिया, तीन हजार पर्सनल पीवी आपको करना है, इस चीज का ध्यान रखें। और तीन हजार पीपीवी करने के फायदे क्या है मैं आपको बताऊं। अभी एक्चुअल में क्या हो रहा है, हमारा कितना ही बड़ा लीडर है या काफी सारे ऐसे लीडर्स हैं या लोग हैं जो अभी पूर्णतः खड़े नहीं हो पाए, यानी कि वो सेल्फ नहीं है, वो अभी भी डिपेंड है नॉन ऐसे अपनी टीम में, अपने लोगों में कि एक हजार पीवी यहाँ से आएगा, एक हजार पीवी वहां से आएगा, फिर हम दो हजार हो गए, एक हजार मैं करूंगा तो फिर तीन हजार हो जाएगा, मैं क्वालिफाई। और वो क्या हो रहा है, वो एक यूजर बन के रह गया। एक हजार पीवी पीवी अगर कोई कर रहा है, आप मान लीजिए, तो वो कितना प्रोडक्ट लेता होगा, चार से पांच प्रोडक्ट, छह प्रोडक्ट जो पर्सनली यूज कर रहा है। लेकिन एक लीडर बनने के बाद उसका जो मेन मकसद होता है वो अपने जो ग्रुप है उसको डेवलप करना, उसको बढ़ाना। तीन हजार पीवी, इसीलिए कंपनी ने बोला है कि आप तीन हजार पीवी, अब तीन हजार पीवी करने का क्या फायदा? पहली बात तो आप टेंशन फ्री है कि आपका स्टेटस क्वालिफाई हो जाएगा, आपको किसी को ऊपर निर्भर नहीं रहना है, यानी कि आप आत्मनिर्भर बनेंगे, सेल्फ डिपेंडेंट। आपने तीन हजार पीवी किया, आपका स्टेटस क्वालिफाई, आपका पूरा फोकस आपकी टीम पर। दूसरा, तीन हजार पीवी करेंगे तो इसमें जो से खुद का सेल्फ यूज करेंगे प्रोडक्ट, आप अपनी फैमिली में यूज कराएंगे और बचे हुए प्रोडक्ट्स को आप रिटेल करेंगे। जब आप रिटेल करेंगे तो आपके पास पंद्रह से बीस कंज्यूमर्स रहेंगे और वो कंज्यूमर ही इन फ्यूचर आपके डिस्ट्रीब्यूटर में कन्वर्ट होंगे नेटवर्क में, यानी कि आपको नेटवर्क बढ़ाने का एक बेहतरीन मौका है ये तीन हजार पीपीवी। ये बहुत सारी चीजों को लेकर ही हमने ये चीज है। दूसरा, कैश फ्लो होगा। अब जितना ज्यादा आपके टीम में आपके पर्सनल ग्रुप पे कैश फ्लो होगा उतना ही ज्यादा आपको बोनस भी आएगा। तो ये बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिनको ध्यान में रखते हुए कंपनी ने निर्णय निर्णय लिया कि अब एक स्टार एजेंट को अगर क्वालिफाई करना है अपना स्टेटस तो उसको तीन हजार पर्सनल पीवी करना जरूरी है। एक अगस्त से ये कानूनी रूप से लागू हो जाएगा। अभी दो महीने हैं, जून और जुलाई, इसमें आप अभी से तैयारी कर लीजिए, अपनी टीम्स के लोगों को कराना सिखा दीजिए, लोगों को बता दीजिए कि तीन हजार पर्सनल पीवी आपको करना मैंडेटरी है, जरूरी है। और ऐसा नहीं है, काफी लोग अप्रोक्सी बहुत सारे लोग पैंतीस सौ पीवी, पांच हजार पीवी ऑलरेडी कर रहे हैं। ये मैसेज उन लोगों के लिए है जो अभी भी पुरानी चीजों पर लगे हुए हैं, जो सोच रहे हैं एक हजार पीवी, यानी कि वो अभी भी डिपेंडेंट है दूसरों के ऊपर। तो उनसे मेरा आग्रह है, अनुरोध है कि आप उस जो धारणा है उसको थोड़ा बदलें, क्योंकि बदलाव जरूरी है। अगर आपके जीवन में बदलाव नहीं हो रहा, अगर आपकी लाइफ में चेंजेस नहीं आ रहे, अगर आप ग्रो नहीं कर रहे, तो फिर आपका नेटवर्क भी ग्रो नहीं करेगा। समय समय पर परिवर्तन होना जरूरी है। मौसम भी हर तीन चार महीने में परिवर्तित होता है, जब हम बैलेंस चलते हैं। अभी गर्मी चल रहा है, अभी बारिश आएगा, फिर सर्दी आएगा। तो इस तरह से परिवर्तन होना जरूरी है। और ये एक अच्छा मूव है कंपनी की तरफ से आप लोगों को स्ट्रांग और मजबूत बनाने का। और आज और इसके अलावा एक आईओसी का आपने जैसे सुना होगा कि एक आईओसी, अभी आईओसी में कुछ परिवर्तन किए। आईओसी पहले की तरह ही है, सारा प्लान्स वगैरह वो ऑलरेडी एक जैसा ही है। सिर्फ जो जो परिवर्तन आया वो ये है कि आपका जो पहले बीस हजार रुपए का आईओसी लेते थे तो उसमें जो एक्चुअल एसवी आता था वो फिक्स था दस हजार। अब कंपनी ने उसको हटाकर उसको कर दिया एक्चुअल एसवी, यानी कि बीस हजार रुपए का जो।
के अकॉर्डिंग आपको बोनस बनेगा। यही चीज लागू दस हजार पर की आईओसी पर होता है, वही पांच हजार की आईओसी पर होता है। सेकंड थिंग, आपके आईओसी का अगर आपको बोनस लेना है, पहले क्या होता था काफी लोग सिर्फ आईओसी पर काम करते थे, शिफ्ट में नहीं पीवी करते थे। अब अगर आपको आईओसी का बोनस लेना होगा तो शिफ्ट में आपको मिनिमम एक हजार पीवी करना मैंडेटरी है, जरूरी है। तो इस चीज का ध्यान रखें। वैसे काफी सारे लोग जो शिफ्ट पर ऑलरेडी काम करते हैं वही आईओसी में करते हैं, लेकिन कुछ अपवाद स्वरूप होते हैं जो सिर्फ आईओसी पर वर्क करते हैं। तो उन लोगों के लिए एक मैसेज है कि आप इस चीज को भी थोड़ा सा देखें कि ये करना। और एक खुशखबरी है कि आईओसी अगर आप करते हैं, बीस हजार रुपए का आईओसी अगर आप जून माह में लेते हैं तो आपको डीएक्सएन का एक बेहतरीन टी शर्ट आपको मिलने वाला है। तो इस ऑफर का ज्यादा से ज्यादा फायदा उठाएं और आईओसी को ज्यादा से ज्यादा लो, क्योंकि आईओसी एक पैरेलल आपके एक रा, रास्ता है फाइनेंशियल फ्रीडम प्राप्त करने का। तो निश्चित ही आप लोगों को हमारे जो अपडेट से पसंद आए होंगे। और चलते हैं आज की मीटिंग की तरह तरफ। आज का जो मीटिंग है, एक मैं बोलूंगा एक टेक्निकली मीटिंग में इसको बोल सकता हूँ, क्योंकि आज जो सब्जेक्ट है वो है Distributor Objection Handling. ये एक वेरी इंपॉर्टेंट है कि जब हम मार्केट में जाते हैं तो हमें काफी सारे ऑब्जेक्शंस मिलते हैं, काफी सारे सवाल हमारे पास ऐसे ऐसे आते हैं जिनका हम जवाब नहीं दे पाते। तो उन लोगों को किस तरह से जो ऑब्जेक्शंस आते हैं उनको किस तरह से आप हैंडल करें, किस तरह स्मूथली आप उनके सवालों को जवाब दे सके। और इन्हीं सारे सवालों को जवाब देने के लिए आज हमारे साथ में जुड़े हुए executive star diamond mister Ajit Kumar Gupta ji. बहुत बहुत स्वागत सर आपका आज के इस खास कार्यक्रम में Ajit ji.
Thank you, thank you sir.
और अजीत जी एक बेहतरीन लीडर है, यंग है और बहुत स्मूथली अपनी टीम्स को चला रहे हैं। और मेरी शुभकामनाएं इनके साथ हमेशा रहती हैं कि अजीत जी इसी तरह काम करते रहे, आगे बढ़ते रहे। और आज इस प्रोग्राम के माध्यम से अजीत जी आपको बताएंगे किस तरह मार्केट में जो सवाल आते हैं उनका हम जवाब दें और अपने नेटवर्क को आगे बढ़ाएं। Over to you sir, thank you so much.
Thank you, thank you sir, thank you, good morning sir.
Good morning.
तो दोस्तों, सबसे पहले हम अपना मीटिंग शुरू करने से पहले सबसे पहले जो हमारे सबसे प्रमुख और सबसे इम्पोर्टेंट है, है ना, जो ईश्वर भगवान जिनको हम लोग जानते हैं, तो सबसे पहले मैं उनको कुछ तो दे नहीं सकता क्योंकि भगवान को कोई कुछ दे नहीं सकता है, उनसे केवल हम लोग लिए हैं। तो धन्यवाद के तौर पे जहां भी हैं आप लोग, है ना, एक हाथ ताली देके भगवान को धन्यवाद करेंगे, है ना। भगवान आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने हमें इस योग्य बनाए, इसके लिए भगवान को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। जहां भी आप लोग वहीं से हाथ ताली दीजिए, thank you. इसके बाद मैं अपने माता पिता को धन्यवाद देता हूँ क्योंकि उन्होंने हमें पृथ्वी पर जन्म दिए हैं और इस काबिल बना के खड़ा किए हैं कि आपके सामने दो बात बोल सके। तो अपने अपने माता पिता के लिए एक बार जोरदार एक बार ताली देके उनको धन्यवाद कीजिए।
इसके बाद हमारे डेटो डॉक्टर लिम सियोजिन, जिन्होंने इस डी एक्शन को स्थापित किए हैं, जिनके वजह से आज हम लोग यहाँ पर ही एक दूसरे के सामने कम्युनिकेट कर पा रहे, बातचीत कर पा रहे। तो इसीलिए हमारे डेटो डॉक्टर लिम सियोजिन के लिए एक बार जोरदार ताली होना चाहिए, ठीक है। <clears throat> इसके बाद हमारे professor Vasupal and doctor Ratna madam, अगर वो नहीं रहते तो शायद भारतवर्ष में डी एक्शन कंपनी के विषय में हम लोग जान नहीं पाते। तो इसीलिए उनको एक बार जोरदार तहे दिल से धन्यवाद देते हैं और उनके लिए जोरदार ताली देते हैं। इसके बाद जो हमारे मेंटर हैं, हमारे गुरु हैं, जिन्होंने हमको डी एक्शन सिखाए हैं, डी एक्शन पे, डी एक्शन में हम लोग को लेकर आए हैं, उनके लिए अपने अपने मेंटर, अपने अपने गुरु, अपने अपने जो भी आपको मार्गदर्शन देने वाले हैं, वो सभी लीडर्स को, डी एक्शन के सभी मेंबर्स को, डी एक्शन के सभी डिस्ट्रीब्यूटर्स को, सभी लीडर्स को हम लोग धन्यवाद देते हैं और अपने मेंटर को धन्यवाद देते हैं जोरदार ताली देकर। तो दोस्तों, आज हम एक नए विषय पे बात करने वाले हैं जिसका नाम है Distributor Objection Handling. ठीक है, एक बात जान लीजिए कि इस पृथ्वी पर अगर कोई Objection Handling करने वाला है तो कोई एक ही है जो सबको सबको ये मार्गदर्शन करवाते हैं कि कैसे करके Objection Handling किया जाए, वो है स्वयं भगवान श्री कृष्ण। भगवत गीता में भगवान बताते हैं कि कैसे करके जो है हम लोग ऑब्जेक्शन को हैंडल कर सकते हैं, क्योंकि उनमें वो शिक्षा है, अगर हम इस बुक को पढ़े, भगवत गीता को पढ़े, तो हमको समझ में आएगा कि हमें किस प्रकार से कोई भी ऑब्जेक्शन को हैंडल करने के लिए किस प्रकार का उत्तर देना चाहिए लोगों को, ताकि उसको संतुष्टि हो कि वास्तविकता क्या है, है ना। तो सबसे बड़ा कोई अगर मेंटर है, कोई गुरु है, और सबसे बड़ा कोई अगर यदि Objection Handle करने वाले हैं तो भगवान श्री कृष्ण भगवान हैं। उनके नाम पे जोरदार ताली होना चाहिए। तो आते हैं दोस्तों, हम लोग जो हैं सब भगवान से भगवान से ही शिक्षा लेकर इस पृथ्वी पर आए हुए हैं और उन्हीं की अगर चरित्र को पढ़े, उन्हीं की अगर शिक्षाओं को पढ़े तो हम लोग अपने जीवन में सफलता हासिल कर सकते हैं। जैसे कि डेटो डॉक्टर लिम सियोजिन ने, है ना, भगवत गीता को पढ़े, उनकी बातों को समझे और अपने लाइफ में उसका प्रयोग करना शुरू किए, तब जाके उन्होंने आज इस कंपनी को स्थापित कर पाए। दोस्तों एक बात जान लीजिए, जैसे ही डेटो डॉक्टर लिम सियोजिन इस कंपनी को स्टार्टिंग करने जाते हैं तो उनको भी ऑब्जेक्शन का सामना करना पड़ता है।
है ना। कोई साधारण सी चीज, मतलब कि हम लोग ये नहीं सोचते हैं कि आ, बहुत ही आसान है। आसान तो ऐसे देखा जाए तो जानने पर हर कुछ आसान हो जाता है, लेकिन अगर ना जाने तो बहुत मुश्किल भी हो जाती है। जैसे कि डेटो डॉक्टर लिम सियोजिन जब अपने कंपनी डी एक्शन स्थापित करने के लिए आए थे 1992 में, तो चार महीनों तक उनका कोई प्रोडक्ट जो है वो बिक्री नहीं हो पाया था। फिर भी उन्होंने हार नहीं माने, उन्होंने तैयारी किए, कोशिश किए और अपने प्रोडक्ट के प्रति सतर्क रहे। किंतु जीएमपी बोल के एक आता है, है ना, गुड डिस्ट्रीब्यूटर, है ना, जीएमपी गुड डिस्ट्रीब्यूटर, है ना, प्रैक्टिस। तो ये गुणवत्ता के आधार पर उन्होंने क्या किए, ये प्रोडक्ट को तैयार करना शुरू किए और उन्होंने, है ना, आरजीजीएल से शुरू किए। जब आरजीजीएल से उन्होंने शुरू किए और उन्होंने काफी वक्त इसमें लगाए, करीबन करीबन एक साल तो उनको 1992 से स्टार्ट किए थे, तो 1993 के शुरुआत में उनको जो है डी एक्शन प्रोडक्ट है ना बिकना शुरू हुआ था। तो इसीलिए डेटो डॉक्टर लिम सियोजिन है ना, जो मलेशिया के केदाह में है, है ना, 1993 में स्टार्टिंग हुआ था। तो इसको जन्मदिन के रूप में, डी एक्शन के जन्मदिन के रूप में भी इस डेट को जाना जाता है। तो हम लोग जान जाते हैं कि डी एक्शन का जन्म कब हुआ था, 1993 के तौर पे। उस वक्त उन्होंने काफी है ना कोशिश की थी, मुशक्कत की थी कि हमारा ये प्रोडक्ट आगे लेकर चले, लेकिन क्या था ना, उनके साथ में कई सारे लोग काम करते थे। काम करते करते क्या हुआ, कुछ लोगों ने उनका हाथ छोड़ दिए। जब उनका हाथ छोड़ दिए तो फिर भी है ना डेटो डॉक्टर लिम सियोजिन हार नहीं माने। क्यों? क्योंकि जानते थे उनके पास में जो जड़ी बूटी है, उनके पास में जो गैनोडर्मा है वो बिल्कुल अनोखा है, है ना। और कई सारे देश विदेशों में इसका कई हजारों वर्ष पूर्व इसका इस्तेमाल होता था। तो इनके दादा दादी और भी इनके जो भी परिजन थे, ये डी एक्शन के गैनोडर्मा के विषय में बहुत कुछ जानकारी लिए हुए थे और इसका प्रयोग पहले से ही था। तो डेटो डॉक्टर लिम सेजिन उन्होंने इसके ऊपर में अध्ययन किए, करीबन 10 साल तक रिसर्च किए, तो उनको पता चला कि हाँ ये जो है करीबन इसका प्रजाति चौंतीस हजार तरह का है। इस चौंतीस हजार तरह का प्रजातियों में केवल 2000 ऐसे प्रजाति हैं जिसको हम लोग खा सकते हैं, जिसको एडिबल कहा जाता है। इस 2000 में से 200 ऐसे प्रजाति हैं जिसमें मेडिसिनल प्रॉपर्टी पाया जाता है। इस 200 में से 6 ऐसे मशरूम को उन्होंने चुने, है ना, जिसमें काफी ज्यादा मेडिसिन का प्रभाव मिलता था। अब जो है धीरे धीरे करके उन 6 मशरूमों में से उन सभी को मिलाकर एक मशरूम तैयार किया गया जिसका नाम है, है ना, जड़ी बूटियों का राजा गैनोडर्मा।
अब ये जो गैनोडर्मा है, इनका गुणवत्ता और इनकी प्रोडक्ट का जो क्वालिटी है, ये सभी कुछ शुद्धता के साथ में मिलता रहे। इसके ऊपर में डेटो डॉक्टर लिम सियो जिन को गर्व था कि नहीं, मार्केट में बहुत सारा प्रोडक्ट आता है, लेकिन कुछ ऐसे प्रोडक्ट मेरे पास में हैं जो और किसी के पास में नहीं है, जो गुणवत्ता के साथ में हम मार्केट में प्रोवाइड करना चाहते हैं लोगों को स्वस्थ को लेके जो ये प्रोडक्ट दिया जाता है एज अ फूड सप्लीमेंट के तौर पे, ये जो है आर जी जी एल, ये सब जब इस्तेमाल किया जाता था तो धीरे धीरे करके उनका जो है बहुत ही स्लोली स्लोली बढ़े थे, लेकिन बढ़ना शुरू किए थे। आज नतीजा ये है कि हम लोग सब डिस्ट्रीब्यूटर के रूप में एक प्लेटफॉर्म पे, एक वर्ल्ड है ना, एक मार्केट पे हम लोग आज आके खड़े हुए हैं। इसीलिए डेटो डॉक्टर लिम से जिनके लिए एक बार जोरदार ताली होनी चाहिए। दोस्तों अब आ जाती है हम लोगों को अपनी ऑब्जेक्शन के प्रति, है ना। लोग जब, है ना, जब हम लोग डीएक्सन का प्रोडक्ट लेकर जाते हैं तो सबसे पहले तो लोग कदर काटना शुरू करते हैं। पहले बोलते हैं कुछ लोग कि ठीक है देखेंगे, है ना, ये प्रोजेक्ट उनके सामने रखा जाए कि हाँ हम डीएक्सन कंपनी में काम करते हैं, इस प्रकार के कुछ आयुर्वेदिक प्रोडक्ट्स है जो हमारे शरीर को स्वस्थ रखने में मदद करता है। अगर आप ये प्रोडक्ट को इस्तेमाल करते हैं तो जिस प्रकार के आपके शरीर में जो न्यूट्रिशन की जरूरत है, जो कुपोषण है, उस कुपोषण से आप राहत मिलेगा और आप कुपोषित होने से बच जाइएगा, आपका शरीर स्वस्थ रहेगा, आपका नस नाड़ी स्वस्थ रहेगा और आप स्वस्थ और मस्त रहिएगा। तो ये जब बात बोलते हैं तो लोगों को समझ में नहीं आता है। क्यों? क्योंकि सच्चाई इतना जल्दी हजम नहीं होता है दोस्तों। तो इस बात को हम लोग ध्यान में रखेंगे कि ऑब्जेक्शन कई तरह से मिलते हैं। पहला ऑब्जेक्शन क्या है कि किसी को अगर यदि हम अपना इस कंपनी में लाना चाहते हैं, उनको बताना चाहते हैं कि आइए इस प्रोडक्ट से आप स्वस्थ रहिए और स्वस्थ रहने के साथ साथ आप कुछ भरपूर धन कमाइए। तो धन कमाने के क्या है प्रोसीजर्स? प्रोसीजर्स इसमें बताया जाता है कि कंपनी का एक टर्म्स एंड कंडीशंस है, जो इसको रूल्स एंड रेगुलेशन के तौर पे जानते हैं, उसको हम लोग समझते हैं। जब उनको बताया जाता है तो कुछ लोग बोलते हैं हाँ ठीक है, है ना, हम बाद में देखेंगे। अरे बाद में देखेंगे मतलब क्या? आप उसको ये मत समझिएगा कि वो नहीं आएगा। नहीं, अगर कोई बंदा आपके सामने कहता है नो, यानी कि न्यू अपॉर्चुनिटी, वो आज नहीं आपसे बोला है तो कल बोलेगा, एक सप्ताह बाद, एक महीना बाद, इवन एक साल बाद, इवन तीन साल बाद आपको एक बार जरूर याद करेगा, क्योंकि आप किसके साथ में हैं, एक बहुत ही महत्वपूर्ण क्वालिटी पूर्ण एक गैनोडर्मा का जो पदार्थ है उस उसके साथ में एक गैनोडर्मा जो महान जड़ी बूटियां कहा जाता है, जो जड़ी बूटियों में राजा है, तीन सौ पैंसठ तरह का जड़ी बूटी पाया जाता है, उसमें से एक महान एक विशेष जड़ी बूटी के साथ में है जिसको डेटो डॉक्टर लिम सियोचिन अपने निगरानी में उसको उस प्रोडक्ट को तैयार करवाते हैं और हम लोगों के समक्ष उसको प्रस्तुत करते हैं ताकि हमको क्वालिटी के साथ में वो गुण मिल सके। तो सच्चाई के साथ में जो रहता है उसको थोड़ा तक दुख होता है, तकलीफ होता है। क्यों? क्योंकि उसके बातों को लोग जल्दी मानते नहीं। अगर आसानी से मान जाते तो I think so आज कंपनी है ना का जितने भी भारतवर्ष के लोग हैं सभी डिस्ट्रीब्यूटर हो जाते, है ना। 125, 130, 40 करोड़ के लगभग में जनता हो गए हैं, लेकिन कितने लोग काम करते हैं, कितने लोग भरोसा करते हैं, कितने लोग विश्वास करते हैं? विश्वास नहीं होता है ना। विश्वास नहीं होने का कारण ये है कि ये सच्चाई है, सच्चाई जल्दी हजम नहीं होती है। तो एक बात जान लीजिए, कभी-कभी तो ऐसा होता है नहीं, अक्सर ही ऐसा होता है कि अपने परिवारजन भी नहीं समझ पाते हैं, उनसे भी ऑब्जेक्शन मिलता है, अरे ठीक है तुम कर रहे हो, तुम समझो, है ना, अच्छा नहीं है, वैसा वैसा बहुत कुछ बोला जाता है। तो इसको भी एक ऑब्जेक्शन के तौर पे हम लोग को हैंडल करना पड़ता है। जो इन सभी चीजों को टॉलरेट करके, यानी कि इन सभी चीजों को सह के आगे बढ़ने का प्रयास किया, वही आगे बढ़ पाया है। सक्सेस जीवन में तभी आएगा जब आपको कई तरीका से प्रताड़ित किया जाएगा। प्रताड़ित का मतलब ये है लोगों का जो ये ऑब्जेक्शन जो है वो आपके दिमाग में, दिलों में जाके ऐसा तीर की तरह लगेगा कि कभी-कभी ऐसा महसूस होगा कि हम कौन सी कंपनी में आ गए, ये तो बेकार कंपनी है। लेकिन नहीं दोस्तों, ये बेकार कंपनी नहीं है, ये विश्व का एक ऐसा अच्छा कंपनी है जिस पे विश्वास करके अगर काम किया जाए तो आपके जीवन के वो सपना, जो सपना ख्वाब जो पूरा करना चाहते हैं वो पूरा कर सकते हैं। हम इस पश्चिम बंगाल में रहकर भी हमको यह महसूस होता है कि ये DXN एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिससे हम सब कुछ कर सकते हैं। कई सारे ऐसे लोग हैं, अब बताइए ना, कंपनी में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो पढ़े लिखे नहीं हैं, क्या वो आज सक्सेस नहीं है, है ना? कितने सारे उदाहरण यूट्यूब में, है ना, कितनी जगह पे, सोशल मीडिया पे आज पड़े हुए हैं, जिनको अपना सिग्नेचर तक नहीं आता है वो लाखों लाख रुपए इस कंपनी से कमा के अपने जीवन के वो हर खुशी को, वो जीवन के हर सपने को पूरा कर सकते हैं। उनको भी ऑब्जेक्शंस मिला था, हम लोगों को भी ऑब्जेक्शंस मिलता है। बस एक चीज याद रखना है, इस कंपनी में आने से पहले आप लोगों को तय कर लेना है कि आपको तीन चीज इस कंपनी के नाम कर देना है ना। नंबर एक, नंबर एक क्या होता है, सबसे पहले अपने आप को ये, ये दिमाग में सेट कर लीजिए कि आपका दिमाग हमेशा ठंडा, हमेशा ठंडा रहे, ठीक है ना। क्योंकि दिमाग ठंडा रहता है ना तो सब काम सही से होता है, और अगर यदि दिमाग पे प्रेशर रहता है ना तो अच्छा काम को भी इंसान बिगाड़ देता है, ठीक है। नंबर एक। नंबर दो होता है आपको जो है हमेशा ईमानदारी व्रत के रखना चाहिए। ईमानदारी हटी दुर्घटना घटी, कंपनी के नाम पे कर दीजिए ईमानदारी, माफ कीजिएगा पहले में ईमानदारी होना चाहिए, हम दूसरे पे बोल चुके हैं, है ना। तो पहले ईमानदारी होना चाहिए, दूसरा माइंड हमेशा क्या होना चाहिए, शांत होना चाहिए, और तीसरा जो है धैर्य रखना चाहिए। तुरंत हम कभी कोई भी कंपनी में जाके तुरंत हम बड़े लोग नहीं बन सकते हैं। कोई भी जगह में कोई भी काम सीखे ना, कोई भी काम सीखे, एक साधारण सा साइकिल का पंचर भी बनाने जाता है ना तो इंसान को सीखना पड़ता है और सीखने में वो वक्त देना पड़ता है। एक साधारण सा स्टूडेंट को एक सैलराइड पर्सन होने के लिए, एक अच्छे जगह में जॉब पाने के लिए एक से लेके बीस से, एक से लेके करीबन करीबन आपको पंद्रह बीस साल तक पढ़ाई करना पड़ता है, तब जाके एक, है ना, एक जगह कमाने के लायक बनता है। तो उसमें समय नहीं लगता है दोस्तों, उसमें भी समय लगता है। तो समय सब जगह लगता है। तो तीन चीज याद रखना है, पहला है ईमानदारी, दूसरा है माथा को एकदम अपने टेंशन से मुक्त रखना ताकि बिजनेस आराम से और अच्छा से हो और एकदम फास्टली हो, और तीसरा क्या है, धैर्य रखना। तो ये तीन चीज होना जरूरी है। ऑब्जेक्शन के तौर पे हम लोग के पास में बहुत कुछ आता है। नंबर एक आपको बता दिए हैं कि किस प्रकार से हमारे डेटो डॉक्टर लिम्स जिनको ऑब्जेक्शन का सामना करना पड़ा था, हम लोग को भी मिलता है। सबसे पहले अपने परिवार, अपने जितने दोस्तगण हैं, जितने भी परिजन हैं, उनसे भी एक ऑब्जेक्शन मिलता है। कंपनी को आप बोलते हैं, इसके प्रोजेक्ट को रखते हैं, प्रोजेक्ट को संग संग वो लेना नहीं चाहता है। कोई कहता है बाद में लेंगे, कोई कहता है, कोई कहता है कि ठीक है इसको देखेंगे, कोई लोग देखते ही रह जाता है, जो देखा वो देखते रह गया, और जो आपके साथ में आ गया आपके साथ साथ उसका भी लाइफ परिवर्तन होता चला गया। और एक दिन आप लोग दोनों मिलके वो सपने को हासिल करते हैं, और जो पीछे छूट गए थे वो बाद में आएंगे, because no means new opportunity. ठीक है, अब आ जाते हैं हम लोग के पास में जो नए प्रोजेक्ट लेकर जाते हैं, सभी के सामने में DXN का प्रोडक्ट लेकर जाते हैं। तो प्रोडक्ट जब लेकर जाते हैं तो प्रोडक्ट के ऊपर में बहुत सारा बात आ जाती है, ऑब्जेक्शंस आ जाता है, जैसे कि भैया प्रोडक्ट बहुत महंगा है। अरे भाई महंगा क्यों है इसके विषय में तो जानिए। क्वालिटी पूर्ण चीज अगर आप लेने जाइएगा मार्केट में तो वो आपको सस्ता नहीं मिलेगा, कभी सस्ता नहीं मिलेगा। क्योंकि सस्ता लेने के लिए आपको समझना पड़ता है सस्ता का तीन अवस्था, एक अवस्था नहीं तीन अवस्था। वो बोला जाता है ना कि अगर कोई पुराना डिवाइस खरीदे, पुराना कोई यंत्र खरीदे, कोई गाड़ी खरीदे, तो पुराना गाड़ी जब खरीदते हैं ना तो उसमें कुछ ना कुछ पॉकेट से लगते रहता है। जब तलक वो गाड़ी आपके पास में रहेगा कभी हजार, दो हजार, पांच हजार, इस तरीका का खर्चा आते रहेगा। और नया लीजिएगा ना तो दो से तीन साल के लिए मुक्ति रहेगा कि इसमें कुछ प्रॉब्लम नहीं आएगा। सामान्य कुछ प्रॉब्लम आता है, ऑयलिंग देना, तेल देना, ये सब देना, ये तो नॉर्मल चीज है, तो करना ही पड़ता है, ठीक है, लेकिन कोई गंभीर से गंभीर समस्या नहीं आता है। तो उसी प्रकार से यहाँ पड़ी जब हम लोग प्रोडक्ट देने के लिए जब जाते हैं तो लोगों को लगता है बहुत महंगा है। आइए इस महंगा को हम लोग सस्ता करने का प्रयास करते हैं, है ना। एक स्टोरी के द्वारा हम लोग समझने का प्रयास करते हैं। जैसे कि एक कंपनी था, उस कंपनी में दो व्यक्ति काम करते थे। एक व्यक्ति का नाम है ए और दूसरी व्यक्ति का नाम है बी। दोनों मिलके कसम खाया है कि भैया हमको जो है ना कुछ भी हो जाए, हमको कुछ पैसा अपने अकाउंट में रखना है भविष्य में इसका इस्तेमाल के लिए।
तो ए वाला जो बंदा है ना, वो क्या करता था कि ए और बी दोनों बंदा कंपनी में काम करता था और दोनों को करीबन करीबन मान लीजिए दस से पंद्रह हजार का सैलरी मिलता था। वो सभी मिलके कसम खाया, दोनों मिलके कसम खाया था कि हमको किसी भी हालात में जो है हमको क्या करना है कि हमको ये पैसा बचाना है ताकि भविष्य में कुछ हम लोग कर सके। तो उन्होंने क्या बोला कि ठीक है, हमको ये प्रोडक्ट माने हमको जो है पैसा बचाना है, तो पैसा उसने बचाने के लिए क्या किया, ए वाला व्यक्ति था और बी वाला व्यक्ति था, बोला कि दोनों मिलके हम लोग अपना पेट काट काट के पैसा जमाएंगे। पेट काट के मतलब सचमुच के काटना नहीं दोस्तों, किस प्रकार से बता रहे हैं, जैसे कि अगर घर में पांच मेंबर है तो पांचों के पास में आज के वर्तमान स्थिति में सभी के पास में अलग अलग मोबाइल होते हैं। तो मोबाइल ऐसी नहीं चलते हैं, मोबाइल में पैसा लगता है। तो उन्होंने बोला कि नहीं ठीक है, चार मोबाइल बंद कर देंगे, एक ही मोबाइल से इस्तेमाल करेंगे, है ना, ताकि हमारा कुछ पैसा बच सके। अभी जो होता है टीवी चलती है सभी के घर में, तो केबल वगैरह लगता है, तो उसमें भी पैसा लगता है। तो उन्होंने क्या किया, उस केबल को कटवा दिया, भैया हमको टीवी नहीं देखना है, हमको कुछ पैसा बचाना है, ठीक है ना। अब ये ये और जो नया नया कुछ मन की कुछ और भी प्रोडक्ट में भी उन लोगों ने कटौती करना शुरू किया। इलेक्ट्रिसिटी जलाता था उसमें कम जलाना शुरू किया ताकि हमारा बिल कम आए, पैसा कम लगे, हम कुछ पैसा बचा सके। अब क्या किया, मार्केट का जो प्रोडक्ट था उसमें भी करना कम करना शुरू किया। ए वाला जो व्यक्ति था मार्केट से कुछ कम दाम के प्रोडक्ट लेके आते थे, जैसे अगर मंजन ही लाना हुआ तो उन्होंने दस रुपए का जो मंजन मार्केट में मिलता है, जिसमें है ना क्वालिटी बहुत कम रहता है और गुणवत्ता से परिपूर्ण नहीं रहता है और उसके स्वास्थ्य को हानि करने के लिए वह हार्मफुल चीजों को भी इस्तेमाल किया जा रहा है। जैसे अगर कोई प्रोडक्ट अगर यदि केमिकली युक्त होता है तो उसमें कहीं ना कहीं वो क्वालिटी में थोड़ा सा कम होता है, ठीक है। तो उसमें लिखा है, अगर कोई टूथपेस्ट इस्तेमाल करता है ना तो टूथपेस्ट में लिखा है तीन से चार साल के बच्चे जो होते हैं वो उसको इस्तेमाल नहीं कर सकते। लेकिन हम लोगों के जो घर के बच्चे होते हैं ना, वो पेस्ट को निकालते हैं, निकाल के उसको मुंह में डालते हैं, मीठा लगता है तो उसको निगल भी जाते हैं। ये अक्सर मैक्सिमम लोग, अधिक से अधिक हमारे भारतवर्ष के लोग इसके ऊपर में कोई चर्चा नहीं करते हैं कि ये पेस्ट से क्या हो सकता है। दस रुपए का पेस्ट लेकर आए, खुद भी मंजन किए, बच्चों को भी करवाए और दांत को स्वस्थ रखने का हिसाब बताएं, ठीक है ना। यहाँ पर बी वाला जो बंदा था उसने भी कुछ पैसा बचाने के लिए सोचा था, तो ए वाला बंदा इसी प्रकार से कुछ है ना कम पैसे का जो क्वालिटी पूर्ण नहीं है उसको लाकर इस्तेमाल करता था। इस्तेमाल करते करते क्या हुआ, उन्होंने बताया कि भैया हम पांच सौ रुपया जमा करते हैं महीना का, है ना, साढ़े चौदह हजार रुपया वो खर्च कर देता था। और जो बी वाला बंदा था उसने क्या किया, उसने क्या किया कि सबसे पहले उन्होंने साढ़े चौदह हजार वो भी खर्चा किया, ठीक है ना। और उस उसने क्या किया, उसने चार सौ रुपए जो था उन्होंने डी एक्सन कंपनी में एज ए इन्वेस्टमेंट के तौर पे डाला।
वहां का डीएक्सएन का कुछ प्रोडक्ट इस्तेमाल किया, इस्तेमाल करके वो धीरे धीरे करके अपने तो लाया, अपने कुछ दोस्तों को भी लेकर आया और लाके उसको करीबन करीबन है ना हजार पीबी के लगभग में बनाया, है ना, और बना के उसने एक निवेश करके एक बिजनेस स्टार्ट कर दी। तो वो अपना अकाउंट में सौ रुपया रखता था, ठीक है ना। तो फिर जैसे ही काम खत्म होता ना तो आपस में सब एक जगह बैठते हैं, बैठ के बातचीत करना शुरू करते हैं, भैया है ना हम तो पांच सौ रुपये अकाउंट में रखने का प्रयास कर रहे हैं, तुम कितना रख रहे हो? तो बी वाला बंदा कहता था बड़ी विनम्रता के साथ में कि भैया हम सौ रुपया रखते हैं, है ना। तो बोला हम पांच सौ रखते हैं। देखो पांच सौ का आवाज थोड़ा ज्यादा होता था और सौ रुपया का आवाज कम होता था, ठीक है। बड़ी विनम्रता से बोलता था। फिर भी एक बात बोलता था कि उसके दिमाग में चोट लगे, भैया हम, हम आपसे ज्यादा रखते हैं। बस ये बात उसको हजम नहीं होता था कि भैया पांच सौ रुपये हम रखते हैं, तुम एक सौ रुपया रखते हो तो ज्यादा कैसे रखते हो, ऐसा बताता था। उसके बाद में उन्होंने वैसा ही करते करते महीना का महीना पांच पांच सौ रुपया करके रखते गया, करीबन आठ महीना तक उन्होंने रखा। और ये वाला जो बंदा था वो भी एक सौ रुपया रखता था। उसके बाद में जितना पैसा था उसमें क्वालिटी पूर्ण पदार्थ को खरीदता था, जैसे डीएक्सएन का पेस्ट हो गया, डीएक्सएन का है ना सोप हो गया, ऋषि गैनो टी हो गया, आ, आपका अभी जो नया हम लोग के पास में आया जैसे कि राइस ब्रांड ऑयल हो गया, इस प्रकार के इस प्रकार के प्रोडक्ट को वो खरीदता था। वो जानता था कि इसमें ज्यादा दाम है, लगता था उसको कि ये दाम ज्यादा है, लेकिन वो समझता था कि अगर हम स्वस्थ रहेंगे तो हमारे परिवार स्वस्थ रहेगा और हमारा परिवार स्वस्थ रहेगा तो आज हम सौ रुपया से पचासी रुपया एक्स्ट्रा रखेंगे, आने वाले वक्त में वो हम उसको पचास हजार भी कर सकते थे, क्योंकि बी वाला बंदा बहुत इंटेलिजेंट था। उसने इस प्रकार के है ना एक बिजनेस में निवेश करके अपना सिस्टम को बढ़ाने लगा। तो उसका पर महीना अपना सौ रुपया रखता था अपने कष्ट करके, और साथ ही साथ वो क्या करता था, डी एक्सन से जो भी पैसा आता था, कभी सौ स्टार्टिंग किया था तो उस समय में सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, पांच सौ, हजार इस प्रकार से आना शुरू हो गया। करीबन आठ महीने के लगभग में उसको करीबन करीबन है ना चार पांच हजार रुपया का लगभग में उसको आना शुरू हो गया। तो एक हजार पांच रुपया ये रखने लगा और ये केवल पांच सौ रुपया रखता था। आठ महीना के बाद में उसका बच्चा का बीमारी हो गया। नंबर ए, ए वाला जो बंदा था उसके घर में पांच मेंबर में से उसका एक बच्चा का बीमारी हो गया, कुछ ऐसा गंभीर रोग हो गया है कि डॉक्टर उसको बोला है कि भैया आपको जो है करीबन करीबन है ना, आपको जो है करीबन करीबन दस हजार रुपया आपको क्या करना पड़ेगा है ना, ये हॉस्पिटल में जमा करना पड़ेगा। तो उसने आठ महीना अगर जमा करता है फाइव पांच सौ रुपया करके, तो उसने क्या किया, चार हजार रुपया वो यहाँ जमा किया था जो बैंक से निकाल लिया, छह हजार रुपया अपने परिवार में हाथ उसको पसारना पड़ा कि भैया आप हमको पैसा दीजिए तो मेरे बच्चे का इलाज होएगा। किस लिए? वो पेट काट काट कर पैसा जमा करता था, है ना, और कटने के बाद में भी उसके पास में जो पैसा हुआ वो बीमारी में जाके खर्च हुआ, ठीक है, उसको छह हजार रुपया अपने परिवार से लेना पड़ा। लेकिन बी वाला जो बंदा था वो हैप्पी था, उसको किसी तरह का कोई है ना समस्या नहीं आया।
और उसका पैसा दिन प्रतिदिन बढ़ता जाता था। तो फिर एक दिन मिला, बोला भैया क्या हाल है? बोला पूछो मत, जो पैसा जमाए थे वो पैसा गवा दिए, है ना। तो बोला ऐसा क्यों? बोला देखो ना, हम ये ऐसा ऐसा बचाने का प्रयास किए थे, ये ये प्रोडक्ट खरीदते थे, ऐसा ऐसा जाता था। तब बी वाला बंदा उसको बताता था, देखो उस समय अगर तुमको हम समझाते ना कि भैया ये पेस्ट लो, कितने में आता है, है ना, तीन सौ, तीन सौ दस रुपए का एक पेस्ट आता है, तो ये पेस्ट अगर तुमको बोलेंगे लेने के लिए तो तुम क्या बोलेगा, भैया दस रुपया में एक पेस्ट आता है, हम इतना महंगा क्यों खरीदे। अब बताइए कि ये बी वाला व्यक्ति बिल्कुल स्वस्थ है और ए वाला व्यक्ति क्या है, बीमार पड़ा था तो उसको पूरा पैसा चले गया। तो इसी प्रकार का खेल जो है ना, हम सभी मिडिल क्लास फैमिली के साथ में और जितने भी लोग हैं, जो भी जीव तत्व हैं, वो सभी के साथ में इसी प्रकार का, जो भी मनुष्य में है सभी को इसी प्रकार का व्यवसाय में चल रहा है, लेकिन इस खेल को समझ में नहीं आ रहा है। अगर हम थोड़ी सी गुणवत्ता युक्त प्रोडक्ट अगर हम लोग परचेस करके, अगर यदि हम लोग डीएक्सएन कंपनी का प्रोडक्ट अगर इस्तेमाल करके अपने स्वास्थ्य को ठीक रखते हैं तो हमारा क्या होगा, हमारे स्वास्थ्य भी मिलेगा, हमको धन भी मिलेगा और साथ ही साथ हमको हैप्पीनेस भी मिलेगा। ये बी का परिवार बिल्कुल अच्छा था, बिल्कुल स्वस्थ था, बिल्कुल उसके पास में तो कुछ पैसे थे, ज्यादा नहीं लेकिन कुछ पैसे थे। उन्होंने मेहनत करना शुरू किया, लोगों के साथ बात करना शुरू किया, इधर काम भी करता था, पार्ट टाइम इधर भी करता था, करते करते अभी देखा अच्छा खासा इनकम होने लगा। अब जो है, अब ये वाला ए वाला व्यक्ति को यही बात बताया तो वो समझा कि भाई इतने दिन तो हम मूर्खतापूर्ण काम कर रहे थे। बोले क्या करें, इस प्रकार के हम हमको हमारे जो मेंटर थे वो हमको समझाए थे कि ऑब्जेक्शन आपको मिलेगा, और घर वाले जो परिवार होते हैं, जो खुद के रिलेटिव्स होते हैं, जो जान पहचान वाले होते हैं, वो दिमाग बहुत ज्यादा लगाते हैं, और बहुत ज्यादा दिमाग लगाने से क्या होता है, ओवर स्मार्टनेस हर चीज में बुरी हो जाती है, वही बुरी अवस्था हो गई। तो अब उससे पूछा गया कि भैया हम तीन सौ पैंतालीस रुपया, तीन सौ पचपन रुपया का जो, जो भी हम लोग का जो पेस्ट आता है, है ना, एक छोटा वाला भी पेस्ट लेते हैं तो दो सौ पचहत्तर ग्राम का जो पेस्ट होता है वो दो सौ, है ना, पैंतीस रुपया में आता है। अगर ये वाला भी प्रोडक्ट अगर इस्तेमाल किया जाए, हमारे दांत स्वस्थ रहे और हमारे आंखों के सिस्टम को ठीक रहे, नस नाड़ी ठीक रहे, ऋषि गानोटी अगर हम लोग इस्तेमाल करते हैं, डीएक्सन का जैसे रस ब्रांड ऑयल हो गया और भी कई तरह का जो भी प्रोडक्ट्स है अगर वो सब इस्तेमाल करते हैं, अगर हम इसको इस्तेमाल करके स्वस्थ रहते हैं, थोड़ी सी निवेश करते हैं, वो इन्वेस्ट नहीं होता, वो क्या होता है, निवेश होता है, क्योंकि उसके द्वारा कंपनी हमको अकाउंट में कुछ अलग से अपने सिस्टम के द्वारा कुछ पैसा भी देती है, ठीक है ना। तो इस प्रकार से वो पैसा भी इस्तेमाल करना शुरू किया कंपनी से, और आठ महीने के अंदर में उसका पूरा प्रोडक्ट जो है, उससे पहले ही उसका प्रोडक्ट धीरे धीरे फ्री होना शुरू हो गया था, ठीक है ना। लेकिन ये बात इसको समझ में नहीं आता था। अब उससे पूछा भैया बोलो डीएक्सन का प्रोडक्ट अच्छा है ना, तो मार्केट में जो प्रोडक्ट है जो खरीद रहे हो वो अच्छा है, सस्ता कौन हुआ? बोला भैया जो हमको स्वस्थ दे वही सस्ता है।
तो ऑब्जेक्शन बहुत तरीका से मिलेगा, लोग आपको कभी छोड़ेंगे नहीं। प्रोडक्ट के विषय में सबसे पहले बात बोला जाता है दाम के विषय में कि भैया ये बहुत दामी है। और भाई दामी है तो इसका क्वालिटी है, ये आपको बचा के रखता है, आपके हार्ट, किडनी, लीवर को सुरक्षित रखता है, आपके नस नाड़ी के फंक्शन को सुरक्षित रखता है। अगर आपको सुरक्षित रखे, आप अगर स्वस्थ हो तो आप बढ़िया से मेहनत करके जहां है ना, जहां हजार रुपया कमाते हैं उस जगह में दो हजार है ना, दो हजार से चार, चार हजार, चार हजार से छह हजार, छह हजार से दस हजार, बीस हजार कमा सकते हैं कि नहीं कमा सकते हैं? आपका स्वस्थ होना बहुत जरूरी है। मेंटली और फिजिकली दोनों तरफ से अगर आप स्ट्रांग रहते हैं तो समझ जाइए आप एकदम पूरा अच्छा तरीका से काम कीजिएगा। और अच्छे तरीका से काम करने के लिए आपका स्वास्थ्य बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है, हर एक व्यक्ति के लिए जरूरी है। अगर ये न मिले तो हमको लगता है कि स्वस्थ होना बहुत मुश्किल है, है ना। अगर ये ना मिले तो लोग आगे बढ़ ही नहीं सकते, क्योंकि ये जरूरी है, नीड है। जिस प्रकार से एक इंसान को जीवित रहने के लिए हवा, पानी और भोजन की आवश्यकता है, उसी प्रकार से हम लोगों को अगर यदि जीवित रहना, अगर हम लोग को स्वस्थ रहना है तो हम लोगों को क्वालिटी पूर्ण प्रोडक्ट जो है हम लोगों को इस्तेमाल करना बिल्कुल जरूरी है। अगर ये क्वालिटी पूर्ण प्रोडक्ट अगर हम लोग इस्तेमाल करते हैं, हम स्वयं खुश स्वस्थ रहते हैं, हमारे परिवार स्वस्थ रहते हैं, तो हैप्पीनेस ऑटोमेटिक आती है। कंपनी का लक्ष्य है, है ना, क्या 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 लक्ष्य है कंपनी का? लक्ष्य है स्वस्थ, धन और हैप्पीनेस, ठीक है ना। स्वस्थ, धन और खुशियां, ये तीन प्रकार के है ना कंपनी चाहती है कि आप लोग खुश रहिए। खुश रहने के लिए क्या करना पड़ेगा? खुश रहने के लिए हमको है ना हेल्थ, वेल्थ एंड हैप्पीनेस, ये तीनों चीज चाहिए। हेल्थ, वेल्थ एंड हैप्पीनेस, अगर ये तीनों चीज हमारे पास में रहता है तो हम भले ही थोड़ा कम पैसा इनकम करते हैं, हम अपने जीवन की खुशियों को पूरा कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि हमारे अकाउंट में कुछ ना कुछ पैसा धीरे धीरे करके बढ़ते जाता है और एक दिन ऐसा आता है जिस चीज को हम खरीदना चाहते हैं उस चीज को हम खरीद लेते हैं। आने की जगह बनी रहनी चाहिए, व्यवसाय की जगह बनी रहनी चाहिए। अगर व्यवसाय की जगह बनी नहीं रहती है तो हम लोग चाह कर भी कुछ नहीं कर सकते हैं। तो ऑब्जेक्शन आएगा, ऑब्जेक्शन छोड़ेगा नहीं, लोग आपके साथ में आएंगे, जुड़ेंगे, लेकिन कुछ लोग काम करना बंद कर देते हैं। क्यों? क्यों काम करना बंद कर देते हैं? क्योंकि वो सीखना नहीं चाहते हैं दोस्तों। अगर वो सीखेंगे नहीं तो कैसे आगे बढ़ेंगे? और मैक्सिमम लोगों को पास में, मैक्सिमम अपने डाउन लाइन के पास में यही होता है कि अब मेंटर चाहता है उसको सिखाने के लिए, लेकिन जितने भी डिस्ट्रीब्यूटर है ना, वो न सीखने के कई सारे बहाने लेकर आते हैं। उसके पास में सैकड़ों बहाना है न सीखने के लिए। Objection, it's a one type of objection. इसको समझना होगा हम लोगों को दोस्तों। अगर इसको हम नहीं समझ पाए ना तो हम लोग बिजनेस में, हम लोग डी एक्शन में सक्सेस नहीं हो सकते, अपना लाइफ में सक्सेस नहीं हो सकते हैं।
लाइफ में सक्सेस होने का मतलब यह है कि हमको फाइनेंशियली फ्रीडम होना चाहिए। और फाइनेंशियली फ्री करने के लिए डेटो डॉक्टर लिमसियोजिन, है ना, प्रोफेसर वसुपाल रत्ना, डॉक्टर रत्ना मैडम, है ना, डॉक्टर एस रंजन सर, ये सभी मिलके हम लोगों को हेल्प कर रहे हैं, है ना। अब बताइए ना, है ना, हमारे समक्ष आज नहीं है, है ना, के के अग्रवाल सर, उनके बातों को ऐसा लगता था ना कि जैसे लगता है कि पत्थर चल रहा हो, लेकिन जान जाइए दोस्तों, जहां पड़ी इस प्रकार के थोड़ा सा है ना चोट लगने वाली शब्द जब मिलेगा ना, तब जाके हम लोग इंसान बने। क्योंकि इंसान बनने के लिए ना ठोकरों को भी सह के जाना पड़ता है, ताकि हमको पता चले मार्ग में अच्छे भी आएंगे और बुरे भी आएंगे, हमको दोनों को लेकर चलना है। अगर हम लोग दोनों को लेकर चलते हैं तो हमको ये पता हो जाता है कि कहां पर हमको ओलावृष्टि मिलने वाले हैं। जैसे मैं एक और उदाहरण आपको बताना चाहता हूं, आम के वृक्ष को आपने देखे होंगे, देखे हैं ना, जरूर ही देखे होंगे। तो आम के वृक्ष में जानते हैं पुष्प बहुत लगते हैं, जितने भी फूल होती है ना, बहुत सारे फूल लगते हैं, और वही फूल जो होता है वही आम के रूप में परिवर्तित होके हम लोगों को मिलता है। जब ये आम के पौधे में फूल जब लगते हैं ना, तो क्या होता है कि बहुत सारे फूल लगते हैं, लगने के बाद में अब मौसम का प्रताड़ना उसको भी छोड़ती नहीं है, उसको भी सहना पड़ता है, ऑब्जेक्शन हैंडल उनको उसको भी मिलता है। वो क्या होता है कि कुछ है ना झड़ बतास आते हैं, है ना, हवा तूफान आते हैं, उसमें क्या होता है कुछ झड़ जाते हैं, है ना, कुछ झड़ जाते हैं। मतलब जिन लोगों के पास में आ, वो समझ में नहीं आता है कि डीएक्सन क्या है, वो लोग ऑटोमेटिक ये रास्ता को छोड़ देंगे। तो घबराइएगा मत दोस्तों, घबराइएगा मत दोस्तों, इसी में से कुछ ऐसे हीरे लोग आएंगे जो आपको एक आपके जिंदगी को अच्छा बना देंगे और अपनी भी जिंदगी को अच्छा बनाने के लिए तैयारी कर लेंगे। क्योंकि कोई भी बंदा किसी और के लिए नहीं खटता, वो अपने खुद के लिए, अपने परिवार के लिए बना, अपने परिवार के लिए प्रयास करता है, कमाता है। अगर वो अपने परिवार के लिए न कमाए तो खुद की जिंदगी तो जैसा मन तैसा काट सकता है दोस्तों। खुद की जिंदगी को काटने के लिए कोई कोई चीज की जरूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन अपने फैमिली को एक अच्छा जिंदगी देने के लिए, एक अच्छा है ना, एक प्लेटफॉर्म देने के लिए, एक अच्छा जिंदगी बिताने के लिए, उनके सपनों को पूरा करने के लिए। बहुत बार ऐसा होता है ना कि हम लोग अपने जीवन में बहुत सारे सपनों को लेकर चलते हैं, लेकिन उसे पूरा नहीं कर पाते हैं। कोई इंजीनियर बनना चाहता था, नहीं बन पाया, किसके वजह से? इकोनॉमिकल बैकग्राउंड, पैसे नहीं थे, है ना, पिताजी का हालात अच्छा नहीं था, घर की स्थिति खराब थी, जिसके कारण वो अपने सपने को पूरा नहीं कर सका। कोई डॉक्टर बनना चाहता था, वो नहीं बन पाया। कोई वकील बनना चाहता था, नहीं बन पाया। कोई क्रिकेटर बनना चाहता था, नहीं बन पाया। कोई जो है गीतकार बनना चाहता था, नहीं बन पाया। क्यों नहीं बन पाया? क्योंकि उसके पास में जो है उतना सक्षमता नहीं थी, पैसों के अभाव थी।
पढ़ने की अभाव नहीं थी, पैसों की अभाव थी। क्या हुआ, इसके कारण कई लोग अच्छे रास्ते में जाते जाते अपना मार्ग छोड़ देते हैं। तो दोस्तों याद रखना होगा कि अगर इस प्रकार के अगर आपके सपने हैं और पूर्ण करना है तो उसमें तहे दिल से लग जाइए, एकदम दिलो जान से लग जाइए, आपको मिल जाएगा। जब आम के वृक्ष जब लगे हुए थे तो उसके जब बहुत सारे पुष्प थे तो कुछ तूफान ने उसे तोड़कर गिरा दिया, कुछ ओला वृष्टि आए तो उसमें से टूट कर गिर गए, और इन सभी को झेल कर जो बचे वो हो गए एकदम सक्सेसफुल, जिसमें फलियां लगी। अब वो फलियां लगी तो जिन्होंने ये गाछ लगाया था उसका बेनिफिट उसको मिला। तो दोस्तों हर कोई को ऑब्जेक्शन मिलता है, बिना ऑब्जेक्शन मिले लाइफ सक्सेस हो ही नहीं सकता। दोस्तों एक बात जान लीजिए, अगर यदि ऑब्जेक्शन है यानी कि आपको क्वालिटी को है ना क्या कर रहे हैं, इंप्रूव कर रहे हैं, बढ़ा रहे हैं। अगर आपके क्वालिटी को इंप्रूव करते हैं, अगर आपके क्वालिटी को कोई बढ़ाते हैं तो आपके लिए अच्छा है कि नहीं है, है ना। तो ऑब्जेक्शन मिलेंगे, ऑब्जेक्शन से आपको सीखना होगा कि हाँ इस प्रकार के ऑब्जेक्शन को हमको कैसे हैंडल करना है, ठीक है। तो यहाँ पर ही ओलावृष्टि का आपको उदाहरण दिए, आम के वृक्ष का उदाहरण दिए। इसी प्रकार से हम लोगों को सभी को ऑब्जेक्शन मिलते हैं, कई तरह से मिलते हैं। भाई आपकी कंपनियां अच्छा है कि नहीं है, भाई मेरे पास में पूरी पूरी तरीका से इसका प्रोफाइल है, आप इसको चेक कीजिए। बहुत सारे लोग जो है खुद इसको पढ़ाई नहीं करते, जिसके कारण सही से बोल नहीं पाते। न बोलने के कारण क्या होती है कि उसको जो है इस DXN के प्लेटफॉर्म में ला पाना मुश्किल हो जाता है। ठीक है दोस्तों, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम लोगों को समझना होगा कि हमारे पास में कई तरह का सा ऑब्जेक्शन आते हैं। कुछ प्रोडक्ट को लेकर ऑब्जेक्शंस आते हैं, कुछ कंपनी को लेकर ऑब्जेक्शंस आते हैं, कुछ ज्वाइनिंग को लेकर ऑब्जेक्शंस आते हैं, और भी कई कई तरह का कई कई तरह का से ऑब्जेक्शन आना शुरू करते हैं। जैसे लोगों को, सर हमको ये चीज नहीं समझ में आ रहा है सर, ठीक है भाई हम बताते हैं कि देखिए कंपनी का ये रूल्स है, इसको इसके अनुसार चलिए। लेकिन वो बहुत बार बहुत बार क्या होता है कि वो बंदा सीखना ही नहीं चाहते, और अगर वो सीखना नहीं चाहेंगे सर तो कोई भी आगे बढ़ने में असमर्थ होगा। और इस कंपनी का एक ही लक्ष्य है, जो भी गरीब व्यक्ति हैं, मेहनत करो, आगे बढ़ो, जीवन में सफलता हासिल करो, और एक दिन ऐसा आएगा जिसको बोलते हैं फाइनेंशियली फ्री। सबसे इंपॉर्टेंट दो चीज है दोस्तों, अगर फाइनेंशियली फ्री यानी कि जिस वक्त आप काम कर रहे हैं, आज हमारी एज है, इस अवस्था में रक्त गर्म है, पूरा बढ़िया से दौड़ के बढ़िया से काम कर रहे हैं, बहुत मजा आ रहा है, काम करते हैं करते हैं करते हैं, लेकिन बहुत बार ऑब्जेक्शन के कारण हार का भी सामना करना पड़ता है। तो हार मत जाइए, अपने मन को फिर से वो शक्ति दीजिए, क्योंकि इंसान के अंदर में वो ताकत है दोस्तों जो हार कर भी जीतने के लिए वो तैयार हो सकता है, क्योंकि उसका मन में इतना ताकत दिए हैं भगवान, जो हृदय में बैठे हैं ना, उनको इतना साहस दिए हैं कि वो सक्सेसफुल करने के लिए अपने मेहनत के द्वारा आगे बढ़ सकता है। और एक बात है दोस्तों, डीएक्सएन कंपनी मेहनत करके आगे बढ़ा जा सकता है। कोई चाहेगा कि हम खाली ज्वाइनिंग कर ले और बैठ बैठ के हम जो है ये इस कंपनी में सक्सेसफुल हो जाए, असंभव सर, असंभव। आपको काम करना पड़ेगा, क्योंकि कंपनी कहती है आप काम कीजिए, आप बेनिफिट लीजिए, हम तत्पर तैयार है। एक सेकंड हम आंख मूंद के खड़े नहीं होंगे, एक सेकंड खड़े नहीं होंगे, आप काम कीजिए, आपके साथ में है। कंपनी देखिए हर एक महीना में, प्रत्येक महीना में समय से सभी को जितना भी जो भी है ना पैसा आने का रहता है सभी के अकाउंट में चले आता है, चाहे दुनिया में कुछ भी हो। कोविड की स्थिति में भी जहां लोग निकल नहीं पा रहे थे, उस स्थिति में भी लोगों ने अपने स्वास्थ्य को बचाने के लिए R G G L spirulina, Morinda citrifolia, noni जी, इस प्रकार के प्रोडक्ट को इस्तेमाल करके अपने इम्यूनिटी को बूस्ट करके अपने आप को बचा कर रख पाए थे। और उसके वजह से कंपनी कभी भी किसी का सैलरी, कभी भी किसी का जो है कमीशन रोकी नहीं, सभी को दी, देती चली गई। बहुत सारी कंपनियां थी जो बंद हो गई, दिवालिया के तौर पे चले आए थे जो वर्कर थे। वर्कर में दिवालिया का मतलब ये हो गया कि कंपनी में काम ही नहीं है तो आपको सैलरी कहां से देगी, और कोई भी कंपनी आपको बैठा के कितना दिन पैसा दे सकती है, उसके पास में अर्निंग का पोजीशन होगा तभी ना देंगे, उनके पास में है ही नहीं तो कहां से देंगे। कोविड में भी ये बहुत बड़ा चैलेंज था डीएक्सएन कंपनी के लिए, उस चैलेंज को उन्होंने सॉल्व करके दिखाए। उसी वक्त में आरबीसी चैनल स्टार्ट किए थे और उसके बाद से ये आरबीसी चैनल हम लोगों के लाइफ में एक सुनहरा मौका लेकर आया, हम लोगों को तरक्की का एक बड़ा मार्ग, एक बड़ा रास्ता दिखाने का प्रयास किया है। और आज उनके बदौलत जिन्होंने ये आरबीसी चैनल, जिन्होंने हमारे डीएक्सएन के जितने सारे मेंबर्स हैं, डेटो doctor Lim Sejin, professor Vasupal Ratna madam, है ना, डॉक्टर एस रंजन, और जो भी जितने भी हमारे जो भी डीएक्सएन के सदस्य हैं, जिन्होंने इन सभी को सभी मिलके जो आरबीसी चैनल को क्रिएट करने का प्रयास किए हैं और हम लोगों को इस प्रकार के सुनहरा मौका दिए हैं, उन सभी के लिए जोरदार ताली होना चाहिए। जहां भी हैं दोस्तों, सब मिलके ताली दीजिए, सब मिलके ताली दीजिए, क्योंकि इसके वजह से आज हम लोगों का लाइफ में एक सुनहरा मौका मिला है। आज उनके वजह से हम लोग जो है अपना एक अच्छा है ना इनकम करने का रास्ता बना चुके हैं। और सबसे बड़ी बात है, हमको फाइनेंशियली फ्री होना है, हमको फाइनेंशियली फ्री होना। फाइनेंशियली फ्री मतलब अभी आपको बता रहे थे, ये अभी मेरे पास में रक्त गर्म है, हम काम कर सकते हैं, भाग दौड़ कर सकते हैं, लेकिन 20 वर्ष बाद में हम उतना काम नहीं कर सकते। लेकिन 20 वर्ष में वो सिस्टम तैयार कर लेंगे कि हम केवल थोड़ी सी भी काम करें और हमको जो है इनकम हमारे अकाउंट में चले आए, ठीक है ना। तो इस प्रकार के जो सिस्टम होते हैं, हम घूम रहे हैं दोस्तों, लेकिन फिर भी हमारे अकाउंट में हमारे पैसे का कमी नहीं है। क्यों? क्योंकि उस वक्त तक हम वो मुकाम हासिल कर लेंगे, है ना, जहां हम कम भी काम करें वहां भी हमको पैसा आएगा। अगर यदि हम आराम करें तो भी हमको पैसा मिलेगा, ठीक है। तो इस प्रकार के एक सुंदर सा प्लेटफॉर्म जो है, है ना, डॉक्टर डेटो डॉक्टर लिम सेजिन, है ना, प्रोफेसर रत्ना वसुपाल सर, है ना, professor professor Vasupal sir and doctor Ratna madam, doctor S Ranjan, है ना, डॉक्टर सवेरा सर, बहुत सभी जितने भी टॉप टॉप क्लास के जो भी लीडर है, टॉप टॉप क्लास के जो डॉक्टर्स हैं, वो सभी से इनमें आके बिलीव करके अपना लाइफ को परिवर्तन करना शुरू किए हैं। तो क्या उनसे ज्यादा क्वालिफिकेशन हम लोग के पास में है? बिल्कुल नहीं। तो हम लोग अपना दिमाग ना लगाएं, हम लोग अपने मेंटर को, अपने गुरु को, अपने जो भी डीएक्सन के जो सदस्य हैं, जो अपर पोस्ट में हैं, जो सक्सेसफुल हैं, उनके हाथ को पकड़िए और आगे बढ़ने का प्रयास कीजिए। भगवान उसी का साथ देता है जो एक कदम चलता है। कहते हैं कि अगर एक कदम चलोगे मैं तुम्हारे साथ में दो कदम चलूंगा, लेकिन एक कदम आपको बढ़ाना पड़ेगा। अगर आप एक कदम नहीं बढ़ाइएगा तो भगवान भी बोलते हैं तुम भी सोए रहो और तुम्हारा सिस्टम भी सोए रहेगा। तो बहुत सारे लोग हैं जो डीएक्सन में आ तो जाते हैं लेकिन काम करना नहीं चाहते हैं, सीखना नहीं चाहते हैं। तो उनके साथ में क्या है, सफलता के जगह में उनको और ज्यादा समय लगता है और उसका एक दिन ऐसा होता है कि वो चाहते हुए भी सक्सेस चाहते हुए भी सक्सेस नहीं हो पाते हैं, क्योंकि सीखना जरूरी है सर। आप कोई भी हालात में, कंपनी कोई बड़ा कुछ नहीं बताती, कुछ रॉकेट साइंस नहीं बताती है जो कि आपको नहीं सीख पाइएगा। आपको सीखने के लिए जो है ना बहुत ही सिंपल और बहुत ही सिंपल सा सिस्टम सिखाती है कि आप रूल्स को मान के चलिए, आपके पास में सब कुछ मिलेगा जो आप खोज रहे हैं, जो आप स्वप्न में देखे हैं, उस स्वप्न को पूरा करने की, ख्वाहिशों को पूरा करने का ये प्लेटफॉर्म है, है ना। अपने हर ख्वाहिश को पूरा करने का वो स्वप्न है जिसको पूरा करना चाहते हैं, है ना, वो सभी को पूरा कर देता है ये डीएक्सन प्लेटफॉर्म। तो ऑब्जेक्शन बहुत तरीका से मिलेगा सर। ऑब्जेक्शन के बिना जिंदगी का कोई मूल्य भी नहीं है। माफ कीजिए इस प्रकार के हम शब्द कह रहे हैं कि मूल्य नहीं है, लेकिन कहने पर बाध्यता इसलिए है ना क्योंकि वही हमको अंदर से क्वालिटी, एक एक पॉइंट करके क्वालिटी बनाती है, है ना, क्वालिटी पूर्ण बनाती है, तब जाके हम लोग क्या होते हैं, एक सक्षम लीडर के रूप में तैयार होते हैं। और जब एक सक्षम लीडर के रूप में तैयार होते हैं तो कोई भी ऑब्जेक्शन को हैंडलिंग करने के लिए मेरे में क्या कैपेसिटी आ जाती है, काबिलियत आ जाती है। तो हम क्या करते हैं, किसी को भी डीएक्सन का प्रोडक्ट दे सकते हैं, उसको समझा सकते हैं कि ये प्रोडक्ट खाइए, है ना, आप स्वस्थ रहिएगा, आपको ज्यादा पैसा भी नहीं लगेगा, आपका पेमेंट क्या है, आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं।
आप परचेसिंग नहीं कर रहे, आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। ये इन्वेस्टमेंट आपको क्या है, आपके लाइफ में दोबारा घूम कर आएगा और आपको मिलेगा। बताइए ना, बाहर में बहुत सारा प्रोडक्ट मिलता है, आपने खरीदे, क्या आपको इस प्रकार का कभी कोई है ना अलग से कोई पेमेंट मिला है? जिंदगी भर जहां रहता है इंसान, दस साल बीस साल अपने मोदी दुकान जो भी रहता है, अगल बगल के जो किराने की दुकान रहती है ना, उसमें से जाके हम लोग सामान खरीदते हैं। कभी भी वो बड़ा वो, वो जो किराने का लोग होता है ना, वो ये नहीं कहता है कि लीजिए आप जो है ना हमारे यहाँ पड़ी दस साल तक आपने हमारे प्रोडक्ट को इस्तेमाल किए, हमको इनकम दिए, लीजिए बीस हजार का एक अच्छा तोहफा लीजिए। दिया है कभी? नहीं दोस्तों, नहीं दे सकता है, वो दे ही नहीं सकता, क्या ना, क्योंकि वो उसका वो रूल्स बनाकर ही नहीं रखा है, ठीक है ना। लेकिन डी एक्सन हमें बीस हजार नहीं, बीस लाख, बीस लाख से भी ऊपर देने के लिए तैयारी में है, है ना, तैयारी में है ना, ऑलरेडी देर भी रही, लेकिन हम लोग लेने के लिए तैयार तो हों, है ना। समंदर है समंदर, डी एक्सन है ना, एक समंदर है। अगर आप इस समंदर से अगर थोड़ी सी पैसा उठाना चाहते हैं तो थोड़ा उठाइए, मग से उठाइए, हाथ से उठाइए, बाल्टी से उठाइए, दरकार पड़ता है तो अपना जो है ये सिस्टम लगा लीजिए, जैसे कि मोटर लगा दीजिए, मोटर से टानिए। सागर से पानी कभी कम होता है नहीं ना। इसी प्रकार से ये डी एक्सन का प्रोडक्ट है, ये का सिस्टम है। अगर इसको बढ़िया से हम लोग का, ए, कमाने शुरू करें, लोगों को सामने प्रेजेंट करना शुरू करें, प्रोडक्ट आदान प्रदान करना शुरू करें, तो इस प्रकार के है ना समस्याओं से आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे करके हमको ब-, किस प्रकार से हमको हैंडल करना है, लोगों के बातों को, प्रताड़ित शब्दों को किस प्रकार से हम लोगों को हैंडल करना है, ये समझ में आ जाएगा। और एक बात है दोस्तों, बहुत मजेदार बात है कि सबसे पहले आप अपना ब्रांड चेंज कर दीजिए। ब्रांड डी एक्सन का प्रोडक्ट जब इस्तेमाल कीजिएगा ना, तो इसके क्वालिटी को समझ में तभी आएगा जब आप इस्तेमाल कीजिए, और इस्तेमाल कीजिएगा तब जाके आपको ऑब्जेक्शन को हैंडल करने का एक सुनहरा सा उत्तर भी मिलेगा, क्योंकि जहां प्रश्न है उत्तर भी वही है। आपने प्रोडक्ट इस्तेमाल किए, अब उस प्रोडक्ट के विषय में आपके प्रति तो कोई नेगेटिविटी है नहीं, आप उसको बताइएगा नहीं ये प्रोडक्ट खाएं तो हमको इस प्रकार की बेनिफिट मिली है, सामने वाला नहीं बता पाएगा। क्यों? क्योंकि उसने प्रोडक्ट इस्तेमाल ही नहीं किया है। तो सबसे पहले अपने प्रोडक्ट को आप इस्तेमाल कीजिए, इस्तेमाल करने के बाद में उसके क्वालिटी को समझिए, समझने के बाद में लोगों के सामने में वही जो आया और आपको जो है सच का जो है आपको ये मिल जाएगा, परिणाम मिल जाएगा। तो सच बोलिए, आपको सच आपको जिता देगा, आपको लाइफ में सक्सेस कर देगा। झूठ मत बोलिए, ना अपने मेंटर से झूठ बोलिए, ना अपने डाउनलाइन से झूठ बोलिए, है ना, ना प्रोडक्ट के प्रति न समझ के कुछ और भी अनर्गल शब्दों का इस्तेमाल कीजिए। एकदम सही बोलिए, सटीक बोलिए, जो आपको सिखाया गया, समझाया गया। अगर इस प्रकार से हम लोग करते हैं दोस्तों, तो हम, हम जानते हैं लाइफ में सक्सेस मिल जाती है। कहते हैं ना, सच्चाई जल्दी पचती नहीं, और जब पच जाती है ना तो बहुत कुछ करके दिखा देती है। ठीक है, तो इन्हीं शब्दों के साथ में मैं अपनी वाणी को विराम देना चाहता हूं क्योंकि समय हो चुका है और भी बहुत कुछ कहना था, लेकिन समय की मर्यादा को ध्यान में रखते हुए हम अपनी वाणी को समाप्त करते हैं। Thank you, good morning DXN, thank you, over to you sir.
Good morning sir. और आपने बहुत ही अच्छे शब्दों में बताया Objection Handling किस तरह की जाती है। और दोस्तों एक बात आपको याद रखना हमेशा, अगर आपकी लाइफ में चैलेंजेस है तो सफलता निश्चित है। अगर जिनकी लाइफ में चैलेंजेस नहीं होता है तो उनका आगे बढ़ना मुश्किल है, क्योंकि अगर कोई चैलेंज ले रहा है तो इसका मतलब यह है कि उसको कुछ प्राप्त करना है, क्योंकि प्रॉब्लम है तो ही सॉल्यूशन है। अगर किसी इंसान की लाइफ में अगर प्रॉब्लम्स नहीं है तो नेचुरली उसका सॉल्यूशन नहीं है। और प्रॉब्लम उनकी लाइफ में होता है जो एक्शन करते हैं, जो काम करते हैं। जब आप मार्केट में जाएंगे, जब आप काम करेंगे, तभी तो आपको ऑब्जेक्शन आएगा। आप मार्केट में ही नहीं जाएंगे या आप काम ही नहीं करेंगे या प्रोस्पेक्टिंग ही नहीं करेंगे तो ऑब्जेक्शन आने का सवाल ही नहीं है। तो इनसे घबराना नहीं है, एक गुड साइन है। जब हम बीमार होते तो हमें एक इंजेक्शन लगता है, वो हमें प्रॉब्लम देता है, तकलीफ, दर्द होता है, लोग डरते भी है, लेकिन वो इंजेक्शन उस टाइम दर्द देता है, लेकिन आपकी प्रॉब्लम्स, आपकी बीमारी को दूर करता है। अगर उसका अगर हम पॉजिटिवली देखें तो वो हमारी डिजीज को दूर करता है। तो इसी तरह ही है कि अगर आपकी लाइफ में प्रॉब्लम आ रहा है तो निश्चित उसका समाधान है। और इस दुनिया में ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है, ऐसा कोई ऑब्जेक्शन नहीं है जिसको हैंडल नहीं किया जा सकता। इसलिए हमेशा थिंक पॉजिटिव, बी पॉजिटिव रहे और चीजों को देखते रहे। और मैं आप लोगों को फिर एक बार रिपीट कर दूं कि जो हमारे जो ऑफर थाईलैंड प्रोमो चल रहा है इसको थोड़ा सा देखें और इसमें भाग जो ले रहे हैं वो अपनी पीपीवी रिपोर्ट को चेक करते रहे। मैं आपको बार बार एक ही चीज को बोल रहा हूँ, अपनी पर्सनल पीवी रिपोर्ट को आप चेक कर ले। टाइम सिर्फ थाईलैंड प्रोमो नहीं, सब लोगों के लिए, क्योंकि छब्बीस तारीख आज हो चुका है, तो ये टाइम है आपको अपने बिजनेस को एक साकार रूप देने का, अपनी जो टीम है उसको एक बार रीचेक करने का, और जिन लोगों को क्वालिफिकेशंस नहीं हुई है वो क्वालिफिकेशंस को करते रहें। और जैसा मैंने बताया एक अगस्त से लागू होने वाला है तीन हजार पर्सनल पीवी हर एक स्टार एजेंट एंड एबव के लिए। तो अभी से तैयारी करें, जून महीना है, जुलाई महीना है, ये दो महीने आपको ऐसे प्रिपरेशंस के लिए दिए हैं जिससे कि आप इसको कर सकें। और कल हम फिर मिलेंगे एक अच्छी सी बेहतरीन प्रोडक्ट ट्रेनिंग के साथ, जो है डॉक्टर्स के साथ। तो अपने जो भी सवाल है उनको भी आप तैयार कर लीजिए, कल हमें क्या क्या पूछना है, पांच से सात सवाल भी हम लेने वाले हैं। बहुत जल्दी आपको मैसेज मिल जाएगा कि कौन सा प्रोडक्ट ट्रेनिंग होगा, कौन डॉक्टर आएगा। जब तक दीजिए मुझे इजाजत। Thank you so much, wish you all the best. Go crown. Thank you, thank you all.